गुद मॉरिंग विवर्स वेलकम टू बैक कवर चैनल चले स्टाट कर लेते आज का यूसफूल वीडियो जिसे देखने के बाद आप यह जरू कहेंगे काश हमें यह ट्रिक पहले पता होते तो हम इने जरूर अपना दे क्योंकि आज की यूसफूल टिप अपनाने के बाद लाइफ की बहुत सारे काम आसान हो जाएंगे पहला इसकूल टिप मेरा वेसलेन से जुड़ा हुआ है विंटर सिजन आते ही न हर घर में वेसलेन होती है वेसलेन का यूस अगर हम महलाएं करती है हमारे हाथ पेरों को सौफ बनाने के लिए तो इसकी एक साउधानी रखना बहुत जरूरी है अगर आप ये साउधानी नहीं रखते है ना तो इस वेसलेन के साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं तो जब भी आप ऐसे लगा लेते हैं कम से कम आदर घंटे का टाइम दीजिए अपने हाथ पेरों को ताकि अच्छे से ये मोस्टराइजर की तरह काम करें और आपके हाथ सुपर सॉफ्ट बने रहें इसके बाद में आपने कभी भी पानी का काम नहीं करना है दूसरा आपको कीचन की कामों को अवोईट करना है कोशिश कीजे कीचन में आप ना आए हमारे कीचन में बनता है खाना किसी भी चिश को अगर आप हाथ लगाते है तो हमारे हाथ से वेसलिन ना खाने में जाती है जैसे कि हमें सब्सक्राइब को दिखा रही हूँ परतन है कुछ भी कीचन का जो एरिया है आपने वेसलिन लगे हाथों से बिल्कुल टच नहीं करना है क्योंकि वेसलिन में होती है पैट्रोलियम जेली जो कि हमारे खाने के लिए बिल्कुल नहीं होती है आपके घर में भी वेसलिन का यूज होता है तो कोशिश कीजिए का चहरे पेसे अपलाई ना करें आख ना कान मूं से इसे बचाएं इससे वेसलिन डाइट हमारे बोड़ी के अंदर जाती है तो वेसलिन को हमेशा हाथ पे रुपे ही अपलाई करें अगला इस फुल हैक मेरा घर में रखे हुए बेकार जुराब के लिए है अगर आपके पास बेकार जुराब है तो आप उनका यूज कर सकते हैं नहीं तो इस तरह के जो मिसिंग जुराब होते हैं जो सिंगा लेकि एक बच जाय करते हैं उनका भी आप यूज कर सकते हैं बर्दंद होने की जो स्क्रब आते हैं जब नए होते हैं तो बहुत अच्छे भी लगते हैं और यूज करने में भी बहुत आसान होते हैं लेकिन जब हम इसे यूज़ करते रहते तो आपने देखा होगा ये खतम भी नहीं होते हैं उससे पहले ये बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं और इनको यूज़ करने का बिल्कुल मन नहीं करता है तो ये जो मेरे पास स्क्रबर है इन्हें मैंने दो हबते पहले निकाला पहुत से घर में इन्हें डिसकार्ट कर दिया जाता है डिसकार्ट करना भी चाहिए पर आप इसका अगर चाहे तो यूज़ कर सकते हैं वो इस जुराब के साथ अगर पहुछ चल्दी से ये खराब हो जाते हैं तो आप इस तरीके से घर में पड़े हुई मिसिंग पहन भी देता है और हमारे हाथों को नुकसान भी पुचाता है तो इस तरीके से आप जुराब के अंदर लालने के बाद एक नोट लगा लीजिए यहाँ पर आप जुले को भी इस तरीके से नोट लगा के रख सकते हैं और जो ग्रीनी स्क्रब हैं जो के हलकी भूल के खरा जब हम इसे clean करते हैं तो आपने देखा होगा यह ना बिखरना start कर देता है यारि कि यह cleaning कम करता है और तूटना start कर देता है जिसके वज़े से बरतन उल्टे गंदे होने लग जाते हैं तो इसे हम कैसे use ले या कैसे इसे और long time तंग हम इसे चलाएं तो फिलाल में थे थोड़ा तूट चुका है पर इसको भी हम और काब में ले सकते हैं या आप fresh वाला इस तरह के sponge का use कर रहे हैं तो इसे आप इस तरह के से जुराब में डाल लीजे अगर इसमें से थोड़ा बह पर्तिकल नहीं आते हैं फूट पर्तिकल जो होते हैं वह सॉक्स के ऊपर ही रहन के इंसाइड अंदर की तरफ नहीं आते हैं चैंले इसका में use करके आपको बता रहे ही हो तो यहां पर बहुत अच्छे से यह और बरतन धोने के लिए बस आपने ही जो पोटली ही हिना हलका सा इसको गीला करना है और यह ब्लकुर वैसे ही काम करेगा जैसे कि हमारे स्क्रोज प्राइप या बरतन के स्पंच काम करते हैं बहुत कब इसमें बरतन लिक्विड जाएगा और हाई हो प्योट्रिक आपको पसंद खतम हो जाएगी क्योंकि नॉर्मल जब हम बतन स्क्रब से बतन क्लिंग करते हैं तो हमें बार बार बतन स्क्रब को बहुत जादा क्लिंग करना होता है तो यहां पर बतन स्क्रब को साफ कोने की जंजट आपकी खतम हो जाएगी अपर अच्छे से क्लिंग वाले को अच्छे इसे क्लिंग कर लीजे और उसके बाद से उसके बाद के इक एक पूँन पानी वहार आ जाएगा है यह तुक कमाल का है बहुत ही आपकी यूस्स आएगा आप इसे एक बार जारू करकि देखी गा जलीं अब इस फिल है पुल हैक के लिए आपके घर में बढ़ते बच्चे हैं तो उन्हें आप अक्रोड जरूर खिलाते होंगे पर इस अक्रोड के साथ यह दिक्कत होती है यह अक्रोड ना बहुत जादा सक्त खोल के अंदर होते हैं जिसे निकालना असान नहीं होता है एक सिंपल सा ट्रिक मैं आपको बताऊंगे इसके बाद में अक्रोड तोड़ने की ज़णजट है ना हमेशा के लिए आपकी खत्श्व हो जाएगी तो आप अक्रोड को ध्यान से देखेगा एक इसका तरफ होता है मुहाना और एक तरफ होता है इसका पीछे वाला हिस्सा तो इसके पीछे वाले हिस्से में ना हम knife की मतर से हलका सा बस इस तरीके से डालेंगे और इसको ट्विस्ट कर देंगे ये देखें त्विस्ट करते ही आप देखेंगे ये बहुत आसानी से खुल जाएगा मैंने कोई ताकत नहीं लगाई है बस हलका से इसके अंदर चाकू र चाकू अटकाना है और इसे ट्विस्ट करना है आप देखेंगे इसका जो सक्त खोल है बहुत आसानी से खुल जाएगा ये आस तक कि सबसे आसान ट्रिक है एक बार जरूर करके दिखिएगा सेकेंडों में आप काफी सारी जो अक्रोट की गिरी है वो निकाल सकते हैं जिसे अक्रोट कीजिएगा अग्रा इस फोल हैक मेरा पैंट से जुड़ा हुआ है इस एक पैंट योड़ा हुआ हमारे घर में बहुत जादा होते है इसे जब हम हाइंगार में फॉल्ड करते हैं तो यह होता है कि यह खुल की गिर जाया करते हैं यह इसके ऊपर जो शर्ट लगी इस उंगर है उसको लगाने के तरीके को थोडा से ऐसे ऐसे आप mapping दिखा रहे तो भर को डिलietnam है तो इसका एक पहर आपने कुछ इस तरीके से इसके रा श क्युंत भर करना है दूसरा भी नहीं डालना है जिस तरफ से इसका पहला पेड डाला हुआ है उस तरफ से हमने नहीं डालना है अपोसिट उल्टी तरफ हैंगर में हमने इसको हैंग करना है अब आप देखेंगे यहाँ पर एक नोट जैसा बनके रेडी हो गया है इससे जो पेंट है बिल्कुल सकतार नहीं है क्योंकि इस प यहाँ पर हमें चार लेयर बनाके रेडी कर ली है इससे जो आपका पैंट है बिल्कुल भी नहीं खुलेगा यह बहुत काम का है इससे जरूर अपनाईएगा क्योंकि आबे अलमीरा में इसी तरीके से हैंगर में कपड़ों को हैंड करके रखते होंगे उसके बाद भी जब सिंपल वाला तरीका भी मैं आपको दिखा रही हूँ इसमें यह प्रॉब्लम होती है कि इसमें पैंट तो अच्छे से चल जाता है पर अगर हलका सा हाथ लग जाए ना तो पैंट इस तरीके से बाहर निकल गया जाता है और यह प्रॉब्लम आम है जो कि होती ही होती है तो आप इस तरीके से अगली बार नहीं फोल्ड कीजेगा, जो तरीका हमने आपको बताया है, इसे एक बार आप जरू करके देखिएगा, करने में भी आसान है, और पेंट की फोल्डिंग बहुत आसानी से बिल्कुल नहीं खुलती है, भले कितना ही हंगर को हिला लीजे, चलिए अगला इस फुल हैक आपको बहुत जादा पसंद आने वाला है, कि नीबू हर घर में यूज़ किया जाता है, यह हर खाने का सौध बढ़ाता है, आपने नीबू बहुत तरीके से काटने होंगे, पर आज जो नीबू काटने का तरीका में आपको बता रही हो ना वो इसके उपरवाल हिस्से को आपने बस हलका सा काटना है, और इसके बादे आपको नीबू का जूज़ जूज़ता भी आपको इसमें से निकालना है, निकाल लीजे, यह इस तरीके से नाइक की मदद से इसके अंदर के पार्ट को भी आप थोड़ा बहुत निकाल लीजे, य जबकि यह बहुत जदा हमारे काम आ सकते हैं, एक काटन बॉल इसके अंदर इंसर्ट कर दीजे और इसे हमने बाती का शेप देना है, तो एक छोटी बाती हमने इसके अंदर डालना है, कपूर वाला तेल इसके अंदर डाल लीजेगा, इससे कपूर की एक मद्धी मद्धी स जर्वत नहीं है, यह हमारे घर के मखी मच्छर को भगाएगा, घर में एक बहुत अच्छी सी सोंधी से स्मैल आएगी, जोकि आपके घर की नेगिटिविटी को दूर करती है, इसे आप ज़रूर बना के रखेगा, जब भी आपके पास नीबु आता है, और आपके पास कप कपूर को थोड़ा सा पारवडर बना के डाल दीजे, कपूर का तेल बनके रेडी हो जाएगा, अब मैं इसे टेबल पर रख रही हूँ, जहां से मुझे लगता है कि हल्की से राट स्मैल आ रही है, और यहां पे थोड़े होतना मच्छर भी होते हैं, तो आप इस तरीके से नीवू की छिलके का यूज कर सकते हैं, चाय पती का यूज हमारी डेली रैफ में बहुत जादा किया जाता है चाय पीने के लिए, पर आज हम चाय पती का अलग तरीके से यूज करने वाले हैं, तो थोड़ी सी हमने चाय पती लेनी हैं, लगपक एक चमच और एक कोटन के क तो इस तरीके से आप एक चोटी पोटली बना लीजिए अगर फ्रीज में से बहुत जादा बैड स्मेल आ रही है तो आप तीन से चार पोटली बनाके रेडी कर लीजिए चाय पत्ती की ये चोटी सी पोटली आपके फ्रीज की जितनी भी बैड स्मेल है उसको खतम कर देगी ये ट्रिक अजमाया हुआ है काम करता है एक बार आप करके दिखिएगा उसके बाद मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा कि क्या ये ट्रिक आपके लिए भी काम किया है चलिए मिलते हैं अगली ऐसी यूसफुल वीडियो में तब तक अप्रादिहान रखेगा देखने के धन्यवाद